UP board exam biology model paper third में आप सभी लोगों का स्वागत है। देखिए, इसमें से पहला क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका पर लिखिए। पहला प्रश्न है, उपदंश उत्पन्न करने वाला जीवाणु है। उपदंश उपदंश क्या होता है? तो सिफिलिस होती है। उपदंश अंग्रेजी में सिफिलिस कहा जाता है। इस पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है। तो इसमें कौन सा जीवाणु है? ऑप्शन सही होगा इसमें पहला ट्रिपोनिमा पैलिडम होता है। उपदंश का मतलब सिफिलिस होता है और ट्रिपोनिमा पैलिड नामक जो जीवाणु होता है इसी से ये हो जाता है। और इस जीवाणु के संक्रमण के 10 दिन के बाद शिश्न व पेनिस पर लाल रंग के चकत्ते पड़ जाते हैं। जो पुरुष होता है उसके शिश्न पर लाल रंग के चकत्ते पड़ जाते हैं। और आपको बता दें कि इसमें पेनिसिलिन दवाई फायदेमंद होती है। फिर दूसरा है, निम्न में से संक्रामक रोग नहीं है। निम्न में से संक्रामक रोग कौन सा नहीं है? पीलिया, मलेरिया, कैंसर, हैजा। तो इसमें आंसर सही होगा सी, संक्रामक रोग कैंसर नहीं है, क्योंकि ये असंक्रामक रोग होता है। और संक्रामक रोग ऐसे रोग जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल जाते हैं उन्हें संक्रामक रोग कहा जाता है। और जो कैंसर है ये संक्रामक नहीं असंक्रामक रोग है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, PCR की खोज किसने की थी? PCR यानी पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। इस पर फुल वीडियो मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। अब यहाँ पर ऑप्शन क्वेश्चन है, तो इसमें से PCR की खोज किसने की? कैरी मुलिस ने की थी, कैरी मुलिस ने। और ये जो PCR होता है एक तरीके की फोटोकॉपी मशीन होती है, फोटोकॉपी मशीन होती है जिससे इलेक्ट्रोफोरेसिस के द्वारा जो अलग किए गए डीएनए खंड होते हैं उनको उनकी अनेक प्रतिलिपियां बनाई जाती हैं या उनकी अनेक कॉपीज बनाई जाती हैं। फिर अगला है, मानव में शुक्र मातृ कोशिका व अंड मातृ कोशिका द्वारा उत्पन्न युग्मकों का अनुपात होता है। शुक्र मातृ कोशिका और अंड मातृ कोशिका द्वारा उत्पन्न युग्मकों का अनुपात बताना है। तो इसमें आंसर से होगा लास्ट वाला चार अनुपात एक का होता है, यही वाला सही है। क्यों? क्योंकि जो शुक्र जनन होता है अथवा जो स्पर्मेटोजेनेसिस होती है इसमें एक स्पर्मेटोसाइट से चार शुक्राणु बनते हैं। एक स्पर्मेटोसाइट से चार शुक्राणुओं का निर्माण होता है शुक्रजनन में या स्पर्मेटोजेनेसिस में। जबकि जो अंडजनन होता है तो अंडाणु जनन में या ऊजेनेसिस में एक ऊसाइट से एक ऊसाइट से एक ही अंडा बनता है, एक ही अंडे का निर्माण होता है। फिर अगला क्वेश्चन है दो नंबर, पारजीनी जंतु क्या होते हैं? पारजीनी जंतु क्या है ये बताना है। तो देखिए, जेनेटिक इंजीनियरिंग द्वारा विकसित जंतुओं को पारजीनी जंतु कहा जाता है। जो जेनेटिक इंजीनियरिंग है, जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा विकसित जंतुओं को पारजीनी जंतु कहते हैं। और आपको बता दें, इन्हीं को ट्रांसजेनिक जंतु भी कहा जाता है। अगर ट्रांसजेनिक जंतु के नाम से पूछा जाए तब भी यही है।
और जो पारजीनी जंतु होते हैं, पारजीनी जंतुओं के जीनोम में किसी दूसरे जंतु या पौधे के विजातीय लक्षणों वाले जीन को निवेशित किया जाता है, इंजेक्ट किया जाता है। तो पारजीनी जंतु पर या जेनेटिक इंजीनियरिंग पर फुल पूरे चैप्टर का वीडियो मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, इम्यूनिटी शब्द का क्या अर्थ है? इम्यूनिटी शब्द का अर्थ बताना है। तो इम्यूनिटी का मतलब होता है प्रतिरक्षा, यानी रोगों से लड़ने की क्षमता को ही प्रतिरक्षा कहते हैं। यदि आप लोग प्रतिरक्षा तंत्र पर पूरी जानकारी चाहते हैं तो मेरे चैनल में फुल वीडियो या कह लीजिए कि biology इंटरमीडिएट के पूरे चैप्टर फुल वीडियो अलग अलग चित्र से समझाया हुआ है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुक्राणु में एक्रोसोम का क्या महत्व है? तो देखिए, अगर कोई शुक्राणु है तो उसके जो शुक्राणु में सिर होता है उसके आगे का भाग एक्रोसोम होता है, और ये जो एक्रोसोम है ये अंडाणु को भेदने का कार्य करता है, अंडाणु को भेदने का कार्य करता है। इसमें एक एंजाइम होता है, उसी की वजह से अंडाणु को भेदता है। इस प्रकार से एक्रोसोम अभिक्रिया के दौरान ही फर्टिलाइजेशन होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, विलुप्त प्रजातियां क्या हैं? विलुप्त प्रजातियां क्या है बताना है। तो देखिए, कोई जाति है उसका अंतिम सदस्य भी मर जाता है और उस जाति का कोई भी जीवित जीव का अस्तित्व नहीं होता है, तो उसे ही विलुप्त प्रजातियां कहा जाता है। यानी जो बिल्कुल खत्म हो चुकी हैं, समाप्त हो चुकी हैं, उसे ही क्या कहा जाता है? विलुप्त प्रजातियां कहा जाता है। थोड़ा सा क्वेश्चन दिख नहीं रहा था, मैंने ध्यान नहीं दिया। तो उसे क्या कहते हैं? विलुप्त प्रजातियां कहा जाता है। और विलुप्त प्रजातियों का अर्थ होता है लुप्त प्राय। विलुप्त का क्या अर्थ है? लुप्त प्राय, जो खो गई हैं, ऐसी प्रजातियां विलुप्त प्रजातियां कहलाती हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव प्रौद्योगिकी की परिभाषा लिखिए। तो देखिए, जैव प्रौद्योगिकी मतलब बायोटेक्नोलॉजी होता है, बायोटेक्नोलॉजी होता है। जैव प्रौद्योगिकी को अंग्रेजी में बायोटेक्नोलॉजी कहते हैं। और जीवाणुओं की सहायता से वस्तुओं के उत्पादन की प्रक्रिया जैव प्रौद्योगिकी कहलाती है। जीवाणुओं की सहायता से उसमें उत्पादों का निर्माण सुधार किया जाए, उसमें अधिक उत्पन्न किया जाए, तो उसे ही क्या कहा जाता है? जैव प्रौद्योगिकी कहा जाता है। तो जैव प्रौद्योगिकी या बायोटेक्नोलॉजी पर भी मेरे चैनल में पूरे वीडियो अपलोडेड हैं, आप लोग जाकर के देख सकते हैं, अच्छे से पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। फिर तीसरा क्वेश्चन है, जैविक खाद क्या होती है, एक उदाहरण दीजिए। देखिए, पिछले model paper में क्वेश्चन था जैव उर्वरक या जैविक उर्वरक क्या होते हैं, यहाँ पर जैविक खाद क्या होती है पूछा गया है। तो देखिए, पशुओं का जब मलमूत्र होता है, फसल के जो अवशेष होते हैं, यानी पशुओं का मलमूत्र और फसल के अवशेष जो होते हैं, इन सब के विघटन से, इन सब के गलने से, आपस में मिलने से जो खाद बनती है उसे ही जैविक खाद कहा जाता है। और जैविक खादों में जैसे गोबर की खाद है, हरी खाद है, केचुए की खाद है, जीवाणु की खाद है, ये सब जैविक खादें होती हैं। और एक जैविक खाद का उदाहरण अगर पूछा जाए तो ढैंचा, जो ढैंचा होता है, ढैंचा ये एक जैविक खाद का उदाहरण होता है। मतलब जैविक खाद विशेष तरह के सूक्ष्म जीवों और कुछ नमी वाले पदार्थों को मिलाकर बनाई जाती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, समयुग्मजी तथा विषम युग्मजी से क्या तात्पर्य है? समयुग्मजी और विषम युग्मजी किसे कहा जाता है? तो आपको बता दें कि हम सभी लोग जानते हैं कि सभी जीवों में प्रत्येक लक्षण के लिए दो जीन होते हैं। कोई भी जीव हो उसमें हर एक लक्षण के लिए दो जीन होते हैं। अब जब किसी जीन के यानी जीन रूप में दोनों जीन समान होते हैं, किसी जीन रूप में दोनों जीन समान होते हैं तो उसे समयुग्मजी कहा जाता है। और असमयुग्मजी को अंग्रेजी में होमोजाइगस कहते हैं, होमोजाइगस कहा जाता है। लेकिन जब किसी एक जीन के दोनों जीन अलग अलग होते हैं, दोनों लक्षण अलग अलग होते हैं, तो उसे विषमयुग्मजी, यानी समान है तो समयुग्मजी, असमान है, विषम है, अलग अलग है तो उसे विषमयुग्मजी कहा जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोडान एवं एंटी कोडान में अंतर लिखिए। कोडान और एंटी कोडान में अंतर बताना है। तो देखिए, तीन न्यूक्लियोटाइडों का वह क्रम जो एक अमीनो अम्ल को कोडित करता है कोडान कहलाता है। तीन न्यूक्लियोटाइडों का वह क्रम जो एक अमीनो अम्ल को कोडित करता है उसे ही कोडान कहा जाता है। और यह विशेष रूप से एमआरएनए पर स्थित होता है। जो कोडान है ये एमआरएनए पर स्थित होता है, एमआरएनए पर। जबकि जो एंटीकोडान है, एंटीकोडान टीआरएनए पर स्थित होता है। टीआरएनए अणुओं पर को एंटीकोडान स्थित होता है और एंटीकोडान टीआरएनए अणुओं पर कोडान का न्यूक्लियोटाइड अनुक्रम होता है, न्यूक्लियोटाइड अनुक्रम होता है। विश्व वन्य जीव कोष यानी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ क्या है, इसके उद्देश्य क्या हैं? तो देखिए, जो विश्व वन्य जीव कोष है ये एक अंतरराष्ट्रीय गैर सरकारी संस्था है, सरकारी संस्था नहीं है, अंतरराष्ट्रीय गैर सरकारी संस्था है और इसकी स्थापना स्विट्जरलैंड में है। स्विट्जरलैंड में इसकी स्थापना की गई थी। इसके 25 साल जब पूरे हुए थे तब इसका नाम चेंज किया था। जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है, जब इसके 25 साल पूरे हो गए तो वर्षगांठ पर इसका नाम चेंज किया गया था और नाम डब्ल्यू एफ एन रखा गया था। डब्ल्यू एफ एन, देखिए जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है, इस डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का नाम है पूरा वर्ल्ड वाइल्ड फंड, जबकि डब्ल्यू एफ एन का पूरा नाम है वर्ल्ड फंड फॉर नेचर। तो ये चेंज करके रखा गया जब 25 साल इसके पूरे हो गए थे। और इसका प्रमुख उद्देश्य वन जीवन का संरक्षण करना तथा पर्यावरण के मानवीय प्रभावों को घटाना है। यानी वन्य जीवों को सुरक्षित, चाहे वो पेड़ पौधा हो चाहे वो जंतु हो, उसका संरक्षण करना है और साथ ही साथ जो पर्यावरण पर मानव गलत प्रभाव डाल रहा है, उसके गंदा कर रहा है, उसे खराब कर रहा है, तो उसको भी रोकना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, प्रभाविता और अप्रभाविता में विभेद कीजिए। प्रभाविता और अप्रभाविता में अंतर बताना है। तो देखिए इसको समझ लेते हैं। जैसे ये मेंडल ने बताया था कि ये मान लीजिए शुद्ध लंबा पौधा है, शुद्ध लंबा पौधा है और ये शुद्ध बौना पौधा है, शुद्ध बौना पौधा है। दोनों के बीच में क्रॉस करवाया था। क्रॉस करवाने पर सभी जो पौधे प्राप्त हुए वो संकर लंबे पौधे प्राप्त हुए थे, संकर लंबे पौधे प्राप्त हुए थे। तो संकर में जो प्रदर्शन दिखा, यानी संकर लंबे पौधों में क्या प्रदर्शन दिखा, शुद्ध लंबे पौधे वालों का प्रदर्शन दिखा। तो संकर में जो प्रदर्शन दिखा, जीन वाले प्रभावी लक्षण दिखे, इसे ही प्रभावी लक्षण कहा जाता है और इसी लक्षण को प्रभाविता कहा जाता है। यानी जो प्रभाव अपना दिखा ले गया उसे ही प्रभावी लक्षण कहा जाता है और जो अपना प्रभाव नहीं दिखा पाया उसे अप्रभावी लक्षण कहा जाता है और इस लक्षण को अप्रभाविता कहते हैं या इस क्रिया को अप्रभाविता कहा जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए अणु की संरचना में चारगाफ के नियमों की महत्ता को स्पष्ट कीजिए। तो देखिए चारगाफ के नियम मैंने बहुत अच्छी तरह से समझाए हुए हैं और डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, एक बार आप वीडियो देखेंगे पूरा डिटेल आपको समझ में आ जाएगा, कभी याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो लिंक पर क्लिक करके आप इस वीडियो को देख लीजिए। फिर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, राइबोसोमल RNA पर टिप्पणी लिखिए। तो राइबोसोमल RNA पर टिप्पणी लिखना है। देखिए इस पर भी मेरे चैनल में फुल वीडियो अपलोडेड है, मैंने RNA, mRNA, tRNA, rRNA सब समझाया हुआ है। तो राइबोसोमल RNA यानी आरआरएनए के बारे में बताना है, तो इस पर लिंक मैंने दे रखी है डिस्क्रिप्शन में, आप देख सकते हैं। ऐसे ही जो व्यसन पर टिप्पणी लिखना है इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप देख लीजिए। ड्रग्स पर भी लिंक है, आप स्मैक चरस कहाँ से प्राप्त होता है सब देख सकते हैं, अच्छे से समझ लीजिए, इंपॉर्टेंट भी है थोड़ा सा। एड्स क्या है, इसका विषाणु शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है, तो हमारे शरीर में जो टी लिम्फोसाइट कोशिकाएं होती हैं उनको टी फोर कोशिकाओं को प्रभावित करता है और संचरण कैसे होता है, पूरी जानकारी अच्छी तरह से सरल भाषा में मैंने समझाई हुई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप देख लीजिए, एक बार में आपको समझ में आ जाएगा। फिर अगला है खाद्य टीके का उत्पादन किस प्रकार किया जाता है। तो देखिए पुनर्योगज जो डीएनए होता है या रिकॉम्बिनेंट जो डीएनए होता है, इस तकनीक के द्वारा खाद्य टीके तैयार किए जाते हैं। रिकॉम्बिनेंट डीएनए तकनीक के द्वारा खाद्य टीके बनाए जाते हैं या पुनर्योगज डीएनए तकनीक के द्वारा खाद्य टीकों का निर्माण किया जाता है। अधिक डिटेल के लिए आप वीडियो को देखिए। फिर है सहभोजिता का वर्णन कीजिए। सहभोजिता यानी साथ साथ में जिए, तो इस पर भी मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है। फिर है निम्न पर टिप्पणी लिखिए। निम्न पर टिप्पणी लिखना है तो देखिए टर्नर सिंड्रोम, अंडोत्सर्ग यानी अंडे का निकलना और टर्नर, जितने भी सिंड्रोम हैं सभी सिंड्रोम पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग उनको समझ लीजिए, देख लीजिए। एक सिंड्रोम आना ही आना है, इंपॉर्टेंट है, समझ में आ जाएगा। और फिर है मृदा परिच्छेदिका पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो देखिए जो मृदा की ऊपरी सतह होती है, सतह से आधारभूत चट्टान जो होती है पूरी, जितनी भी उसमें भाग होते हैं उसे ही, यानी ये जो पूरा ऊर्ध्वाधर भाग है, इसी काट को मृदा परिच्छेदिका या सॉइल प्रोफाइल कहा जाता है। अगर नीचे से मिट्टी को पूरा उसकी काट लिया जाए तो उसमें जितने भी परतें होती हैं वो सब दिखें तो उसे ही सॉइल प्रोफाइल या मृदा परिच्छेदिका कहा जाता है। फिर है बंधता क्या है? स्त्रियों में बंधता के कोई चार कारण बताइए। तो बंधता क्या है? यानी बच्चे पैदा ना होना ही बंधता है। और स्त्रियों में बंधता के कोई चार कारण, तो इस पर फुल video मेरे चैनल में अपलोडेड है पूरा। बंधता क्या है, स्त्रियों में चार कारण, सभी कारण, चार क्या और बहुत सारे हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिर है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या है, इसकी उपयोगिता पर टिप्पणी लिखी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या है, मैंने अच्छे से चित्र सहित समझाया हुआ है, एक बार आप देख लेंगे तो आपको तो आ ही जाएगा, आप दूसरे को भी समझा देंगे। बहुत ही सरल भाषा में मैंने समझाया हुआ है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिर है द्वितीयक बहिर्मल उपचार क्या है, यह किस प्रकार किया जाता है, तो बहिर्मल उपचार पर भी मेरे चैनल में फुल वीडियो इस चैप्टर पर अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए, प्रतिरक्षी मध्यस्थ प्रतिरक्षा और जीन गन। तो प्रतिरक्षी मध्यस्थ प्रतिरक्षा और जीन गन पर टिप्पणी लिखनी है, इन दोनों पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है। जो जीन गन है ये क्या होता है, परपोषी सेल में विजातीय डीएनए को प्रवेश कराने के लिए एक युक्ति है। परपोषी सेल में विजातीय डीएनए को प्रवेश कराना एक युक्ति जो होती है, उसी युक्ति को जीन गन कहा जाता है। तो इसको अच्छे से समझाया हुआ है, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर के देख सकते हैं। फिर अगला, अगर आप ये नहीं करते हैं तो अथवा लगा है ये क्वेश्चन करिए कि अनुलेखन की क्रियाविधि का दीर्घीकरण अवस्था का सचित्र वर्णन। और अनुलेखन की क्रियाविधि का पूरा चित्र, चित्र सहित वर्णन मेरे चैनल में अपलोडेड है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, जैव विविधता के संरक्षण की आवश्यकता का वर्णन करते हुए प्रमुख संरक्षण विधियों का वर्णन कीजिए। जैव विविधता के संरक्षण का वर्णन करते हुए संरक्षण विधियों का वर्णन करना है। वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, आप उसे देख लीजिए, समझ लीजिए। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अनुलेखन भी इंपॉर्टेंट था। फिर अथवा अगर आप ये नहीं करते हैं तो मानव में प्रोटीन संश्लेषण की प्रक्रिया का सचित्र वर्णन कीजिए। अगर आप वो नहीं करते हैं तो प्रोटीन संश्लेषण की प्रक्रिया का सचित्र वर्णन करना है, यानी ट्रांसलेशन वाला वर्णन आपको करना है। फिर अगला है, द्विबीजपत्री पादपों में निषेचन एवं भ्रूणोद्भव भ्रूणोद्भव की संपूर्ण प्रक्रिया का विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। तो जो द्विबीजपत्री में पौधे होते हैं उनमें निषेचन की क्रिया और भ्रूण बनने की क्रिया पूरा, यानी निषेचन की पूरी क्रिया फल बनने तक आपको बताना है। तो ये लॉन्ग क्वेश्चन है, डिटेल से लिखना पड़ेगा। फर्टिलाइजेशन अथवा निषेचन पर फुल वीडियो मैंने अपलोड किया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग जाकर के देख लीजिए। फिर अगर आप ये नहीं कर पाते, नहीं आता है, तो अथवा करके ये कर लीजिए कि पुष्पी पादपों में पर परागण की विभिन्न युक्तियां और माध्यमों का विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। यानी क्रॉस पॉलिनेशन के बारे में पूरा डिटेल आपको बताना है, विधियां बतानी है, कौन कौन से माध्यम होते हैं, कौन कौन से फैक्टर होते हैं, उनका वर्णन करना है। तो आशा है आप सभी लोगों को पेपर अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। और जिन वीडियो को मैंने डिटेल में यहाँ पर नहीं बताया है उनका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप लोग जाकर के वहां पर देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर बताते तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाता। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से जाकर के देख लीजिए। Next model paper next time लाएंगे। धन्यवाद।